कोरोना वायरस संक्रमण के कारण लगे लॉकडाउन में फंसे कामगारों का संकट कम नहीं हो रहा है। ऐसे ही एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जहां पर एक महिला की मौत हो गई और उसका ढाई साल का बच्चा महिला की लाश के पास घूमता हुआ दिखाई दे रहा है और शव पर डाले गए चादर को बार-बार खींचकर अपनी मां को उठाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन ये बच्चा ये भी नहीं जानता कि इसकी मां इस दुनिया में नहीं रही। इस घटना में अहमदाबाद से Muzaffarpur के लिए चली विशेष श्रमिक ट्रेन में katihar जिले आजमगढ़ नगर थाना के आजमनगर निवासी अरबीना खातून की मौत हो गई। अरबीना अपनी बहन कोहिनूर खातून व बहनोई वजीर आलम के साथ अहमदाबाद की स्टील फैक्ट्री में मजदूरी करती थी। राजद नेता तेजस्वी यादव के सहयोगी संजय यादव ने ये वीडियो Twitter पर शेयर किया है और वीडियो शेयर करते हुए लिखा है कि चार दिन ट्रेन में भूखे प्यासे रहने के कारण महिला की मौत हो गई। यादव ने सवाल उठाया कि ट्रेनों में हुई इन मौत का जिम्मेदार कौन है। जीआरपी के अनुसार महिला की बहन ने बताया कि उसकी मौत भोजन या पानी की कमी की वजह से नहीं हुई, बल्कि महिला पिछले एक साल से बीमार थी, लेकिन मृत्यु का सही कारण डॉक्टर ही बता पाएंगे। वहीं Muzaffarpur के जिला मजिस्ट्रेट चंद्रशेखर सह ने कहा कि इस बात की सूचना मिली है कि 25 मई को एक महिला की चलती ट्रेन में मौत हो गई। वो katihar जा रही थी और उसका शव Muzaffarpur railway station पर उतारा गया। उसे स्वास्थ्य समस्याएं थी और ट्रेन में भोजन या पानी की कोई भी कमी नहीं है। लॉकडाउन के चलते देश के विभिन्न भागों में फंसे प्रवासी मजदूरों को श्रमिक स्पेशल ट्रेनों से उनके घर पहुंचाया जा रहा है। ट्रेन में खाना पीना न मिलने की शिकायत लगातार आ रही है। इससे पहले Muzaffarpur Station पर चार साल के एक बच्चे ने भी गर्मी और खाना न मिलने से दम तोड़ दिया था। अब भले ही कमी प्रशासन की सुविधाओं में हो या दोष महिला की बीमारी का हो, लेकिन इस ढाई साल के मासूम को कौन समझाए कि अब इसके ऊपर से इसकी मां का साया उठ चुका है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.